Hello friend, welcome to study Adda. Study Adda में आपका स्वागत है। मैं तुल सिंह। आइए शुरू करते हैं आज का history पार्ट थ्री। पहला क्वेश्चन, बुद्ध धर्म और संघ मिलकर क्या कहलाते हैं? तो वो होगा आपका त्रिरत्न। जी हाँ, बौद्ध धर्म के तीन रत्न हैं, बुद्ध, धर्म और संघ। बौद्ध धर्म में संघ का महत्वपूर्ण स्थान है। यह त्रिरत्न एक अनिवार्य अंग होता है। तो बुद्ध धर्म और संघ मिलकर त्रिरत्न कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इच्छा सब कष्टों का कारण है, इसका प्रचार करने वाला धर्म कौन सा है? तो दोस्तों वो धर्म है बौद्ध धर्म। जी हाँ, इच्छा जिसे तृष्णा कहते हैं, यही सभी कष्टों का कारण है। इसका प्रचार करने वाला जो धर्म है वो बौद्ध धर्म है। तो राइट आंसर बौद्ध धर्म। नेक्स्ट, बौद्धों के पवित्र अवशेषों पर निर्मित गुंबदाकार छत वाला अर्धगोलाकार संरचना क्या कहलाता है या उसको क्या कहते हैं? तो दोस्तों ये कहलाता है स्तूप। जी हाँ, बौद्धों के पवित्र अवशेषों पर निर्मित गुंबदाकार छत वाली अर्धगोलाकार संरचना को स्तूप कहते हैं। दोस्तों इसी स्तूप को चैत्य भी कहा जाता है। तो ऑप्शन में हमारे स्तूप दे रखा है, तो राइट आंसर होगा स्तूप। नेक्स्ट, बुद्ध की मृत्यु किस वर्ष में हुई थी? तो दोस्तों ये हुई थी चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। जी हाँ, गौतम बुद्ध की मृत्यु चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में 80 वर्ष की आयु में कुशीनगर में हुई थी। दोस्तों इनके मृत्यु को बौद्ध ग्रंथों में महापरिनिर्वाण कहा गया है। तो बौद्ध की मृत्यु चार सौ तिरासी ईसा पूर्व। नेक्स्ट, कौन सा स्थान गौतम बुद्ध से संबंध नहीं है? तो दोस्तों जो गौतम बुद्ध से संबंधित स्थान नहीं है वो है पावापुरी। जी हाँ, इसका मतलब ये है कि जो हमारे सारनाथ, बोध गया और कुशीनगर, ये तीनों गौतम बुद्ध से संबंधित स्थान है, लेकिन पावापुरी गौतम बुद्ध से संबंधित नहीं है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारतीय इतिहास के निम्नलिखित युगों में से किसके दौरान क्षत्रिय एक विशिष्ट पहचान रखते थे? तो दोस्तों था ये बुद्ध के युग में। जी हाँ दोस्त, बुद्ध युग में क्षत्रिय एक विशिष्ट पहचान रखते थे। महात्मा बुद्ध और महावीर स्वामी स्वयं क्षत्रिय कुल से संबंधित थे। बौद्धकालीन ग्रंथ अंगुत्तर निकाय में महाजनपदों की सूची प्राप्त होती है, जिसके अधिकतर जो शासक थे वो क्षत्रिय कुल से संबंधित थे। तो भारतीय इतिहास के बुद्ध के युग में क्षत्रिय एक विशिष्ट पहचान रखते थे। नेक्स्ट, महावीर कौन थे? दोस्तों महावीर जो थे वो चौबीसवें तीर्थंकर थे। सॉरी, जी हाँ दोस्तों, महावीर जो थे वो चौबीसवें तीर्थंकर थे और इन्हीं को जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत में जैन धर्म का संस्थापक कौन है? दोस्तों मैंने बताया अभी महावीर। महावीर को जैन धर्म का संस्थापक माना जाता है। दोस्तों भारत में जो जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर थे वो ऋषभदेव थे और इनका प्रथम जो उल्लेख है वो ऋग्वेद में मिलता है। दोस्तों तेईसवें तीर्थंकर जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है वो पार्श्वनाथ हैं। बार बार क्वेश्चन में आता है तेईसवें तीर्थंकर कौन थे, तो वो थे पार्श्वनाथ। लेकिन दोस्तों महावीर स्वामी द्वारा जैन शिक्षाओं में विस्तार के साथ इसका जो नाम है वो जैन धर्म कर दिया गया। तो भारत में जैन धर्म का संस्थापक तो वो थे महावीर। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्धमान महावीर ने महापरिनिर्वाण सॉरी परिनिर्वाण कहाँ प्राप्त किया था? तो दोस्तों ये था पावा। जी हाँ दोस्तों, वर्धमान महावीर मल्ल महाजनपद की राजधानी पावा, जिसे पावापुरी भी कहते हैं, वहीं पे इनका परिनिर्वाण हुआ था। पावापुरी की बात की जाए तो यह बिहार राज्य के नालंदा जिले में स्थित है। दोस्तों जो महावीर स्वामी थे वो जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर थे। तो इनका महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ या परिनिर्वाण कहाँ प्राप्त किया, तो वो था पावापुरी। नेक्स्ट क्वेश्चन, जैन साहित्य को क्या कहते हैं? तो दोस्तों ये अंग कहलाता है, यानी जैन साहित्य को अंग कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राचीन भारत का प्रसिद्ध वह शासक कौन था जिसने अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म अपना लिया था? तो दोस्तों वो थे चंद्रगुप्त। जी हाँ दोस्त, चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म अपना लिया था। उन्होंने जैन साधु भद्रबाहु से जैन धर्म की दीक्षा ली थी। तो राइट आंसर होगा चंद्रगुप्त। नेक्स्ट, दक्षिण भारत में प्रथम प्रसिद्ध जैन केंद्र स्थित है। दोस्तों कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है आपके श्रवण बेलगोला में। जी हाँ दोस्तों, दक्षिण भारत में प्रसिद्ध जैन केंद्र कर्नाटक में मैसूर स्थित श्रवण बेलगोला में है। तो right answer option D. Next, छठी शताब्दी ईसा पूर्व मगध में किसका विशाल भंडार था? तो दोस्तों ये ऑप्शन है लौ, यानी कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व में मगध राज्य में लौह का विशाल भंडार था। तो राइट आंसर होगा लौह। नेक्स्ट क्वेश्चन, मगध के उत्थान के लिए कौन सा प्रथम शासक उत्तरदायी था? तो वो थे बिंबिसार। जी हाँ दोस्तों, बिंबिसार मगध की गद्दी पर 544 ईस्वी पूर्व में बैठे थे। इसने राजगृह का निर्माण कर उसे अपनी राजधानी बनाया। यह बौद्ध धर्म का अनुयायी था और इन्हें ही मगध के उत्थान के लिए प्रथम उत्तरदायी माना जाता है। तो राइट आंसर होगा बिंबिसार। नेक्स्ट क्वेश्चन, उस राज्य का नाम बताइए जिसने पहली बार युद्ध में हाथियों का इस्तेमाल किया था। तो दोस्तों ऐसा पहला राज्य था मगध। जी हाँ, मगध राज्य ने पहली बार युद्ध में हाथियों का इस्तेमाल किया। मगध राज्य में पाए जाने वाले जंगलों में हाथी पर्याप्त संख्या में थे, जिनका प्रयोग मगध सेना में किया गया था। तो राइट आंसर होगा मगध। नेक्स्ट, प्राचीन काल में स्रोत सामग्री लिखने के लिए प्रयुक्त भाषा कौन सी थी? तो दोस्तों वो भाषा थी संस्कृत। जी हाँ, प्राचीन काल में स्रोत सामग्री लिखने के लिए अधिकांशतः संस्कृत भाषा का प्रयोग किया जाता था। तो राइट आंसर होगा संस्कृत। नेक्स्ट, हेरोडोटस को माना जाता है। तो दोस्तों हेरोडोटस को इतिहास का जनक माना जाता है। जी हाँ दोस्तों, इतिहास के पिता के रूप में, इतिहास के जनक के रूप में हेरोडोटस को माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसकी सेना ने ग्रीक शासक सिकंदर के साथ झेलम नदी के तट पर मुकाबला किया? तो दोस्तों वो सेना थी पोरस की। जी हाँ दोस्तों, पोरस की सेना ने सिकंदर के साथ झेलम नदी के तट पर मुकाबला किया था। तो राइट आंसर होगा पोरस। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहूदियों के धार्मिक पाठ का नाम क्या है? तो दोस्तों ये होगा मूसा संहिता। जी हाँ दोस्तों, यहूदियों के धार्मिक पाठ का नाम मूसा संहिता है और इनका जो पूजा स्थल है वो सीनागोस के नाम से जाना जाता है। त्रिपिटक, जो बात की जाए ऑप्शन सी की, तो त्रिपिटक बौद्धों का और जिंदावस्था पारसियों का पवित्र ग्रंथ होता है। तो यहूदियों का धार्मिक ग्रंथ या धार्मिक पाठ, तो वो होगा मूसा संहिता। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आने वाले नए नए वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।